नमस्ते जैदन वंद्री आजम एक टोपिक को लेकर सीरीज चालू करे रहे हैं जो गर्भ विज्ञान और गर्भ संस्कार इसके बारे में हमारे पुज्य गुरुजी विश्वनात जी ने जो अपने जीवन काल में निरूपन किया जो संसकारों का सामाजी करण है हमारा एक लक्षिय ओ एक मिशन की तरह उनको जागरूत किया और गर्भ संसकार और गर्भ विज्ञान की सुक्ष्मता बता कर उनोंने मनुश्य जाती पर बहुत ही बड़ा उपकार किया तो इसके बारे में हम थोड़ी आज बात करेंगे कि य mission पुरा क्या है सबसे पेले यह समझ ले कि गेहूं की या कोई भी धान्य की प्रजाती को हम उत्तम करना चाहते है फलो की प्रजाती में रोज नए नए प्रयोग करके उसको हम उत्तम उत्तम कोलिटी का बनाना चाहते है पशुओ में भी अलग-अलग प्रयोग करके उसको भी हम उत्तम बनाना चाहते उसका विज्ञान आज विक्सित हो चुका है लेकिन एक ऐसा विज्ञान है जो मनुष्य जाती को उत्तमता प्रदान कर सकता है और बाकी की सब उत्तमता का तभी फलितार्त होगा तबी वो उत्तम फल दे पाएगा जब मनुश्य जाती उत्तम ताकी और होगी यदि मनुश्य ही उत्तम नहीं होगा तो उसके हाथ में आप उत्तम से उत्तम वस्तु दे दोगे तो ओ कोई फाइदा उस उत्तम वस्तु का नहीं रहेगा क्योंकि वस्तु अपने आप में उत्तम या अधम नहीं होती है उसको जो उप्योग करने वाला माइंड उप्योग करने वाला जो व्यक्ती है या उप्योग करने वाला जो संस्तान है वो जब तक उत्तम नहीं होता है तब तक कोई भी वस्तु की उत्तम ताका कोई भी अर्थ नहीं रहता है तो सभी को हम उत्तम बनाना चाहते हैं मनुश्य को छोड़ कर मनुश्य को उत्तम बनाने के लिए कौन सा समाज में किस प्रकार का प्रयत्न हो रहा है कोई समाज सुधार ग्रू में प्रयतन हो रहा है लेकिन वो उस पर प्रयतन हो रहा है जो एकदम धल जुका है जिस पर कोई बदलाओ की बहुत ही कम शक्यता है 5% अब जिसमें 95% बदलाओ की possibility है शक्यता है, संभावना है उस पर कोई काम जितना अपेक्षी थे उतना काम तो होता ही नहीं कोई नहीं करता ऐसा नहीं बता सकते है करते हैं बहुत लोग लेकिन जितना अपेक्षी थे उतना और उस quality का नहीं होता है जिसमें 95% शक्यता है 5% शक्यता है ऐसे बहुत कार्यों हो रहे है जो मनुश्य को एक पुखता आवस्ता में, प्रोडा आवस्ता में, युवा आवस्ता में बदल लेका उसको समुसकार देने का प्रयतन कर रहे है अनेक प्रकार की activities कर रहे है लेकिन जहां पर 95% possibility से शक्यता है ऐसा कारिय बहुत थी कम वो भी एक systematically शास्त्री तासे तो बहुत थी कम क्या नियूनतम या कोई भी नहीं कर रहा है ऐसा कहे तो भी अतिशयोक्ती नहीं है तो उसके उपर गुरुवर्य ने विचार किया और पूरा का पूरा जो समाज का चित्रन है उसके मूल में मनुश्य है और ओ मनुश्य का निर्मान जहां से होता है ओ गर्भ है उनके उपर गुरुवर्य ने बहुत ही अपने सालों के चिंतन के बाद अपना एक दर्शन दिया उसको दो भाग में बाटा इसको समझना प्रथम स्तर है जिसको हम गर्भ विज्ञान कहते है समझ कर उसका आचरण करना उसमें कही हुई बातों का व्यवहारी करण करना उसको हम गर्भ संसकार कहते है गर्भ संसकार में केवल पुझा पाठ विदी विदान कर्मकांड नहीं है केवल वो कुछ समस्कार ऐसे है जिसमें अवश्य मंत्रों का विनियोग है उपियोग है वो हम कराते है शास्त्रिय पद्दते से निस्वार्थ भाउसे लेकिन इतने में ही गर्भ समस्कार नहीं है कि तलो चार समस्कार करवा दिये हमने कहीं पर जाकर कुछ रिच्यूल्स में जो आता है कर्मकांड करा दिया तो हमने गर्ब सोंसकार कर लिया इतना ही मरियादित अर्थ नहीं है गर्बविज्ञान अर्थात पूरे गर्ब के सिस्टम को व्यवस्था को समझना उसको हम नाम देंगे गर्बविज्ञान गर्बस्य विशेशेन ग्यानम सामान ये रुप से तो सभी को ग्यान है विशेशेन ग्यानम गर्बविज्ञानम ये सा संस्कृत में अर्थ होता है तो ये एक हो गया ग्यान का पक्ष गर्प संसकार अर्था संसक्रियते समधातु के उपसरग पुर्वक्रुधातु है यहाँ पर अर्थातु उसका अर्थ होता है क्रियान वयन गरना एप्लाई करना तो उसको जब अप्लिकेशन में लाएंगे तब उसको हम कहेंगे संसकार तो ओ मंत्र से भी हो सकता है अवशद्यों भी से अवशद्यी से भी हो सकता है आहार से भी हो सकता है जो भी क्रियान वयनाब हम लोग करते हैं उसको हम समस्कार कहेंगे याति पूरणता की ओर ओस्या बढ़ सके और मनुश्या जा सके इसलिए हम प्रयतन पेले से ही करते है जब ओगर्ब में आता है या आने वाला है तब से तो ये सबसे बड़ी आध्यात्मिक प्रवरुत्ती है क्यों? क्योंकि ये उत्तम फल देती है जब मनुश्य आया ही नहीं है तब से ही आप सुरुआत करेंगे उसके जैसा मनुश्य का परिवर्तन और कुछ होई नहीं सकता है जो बिगड़ने से पहले परिवर्तन सुरु हो बाकी के जो महापुरुश हुए या बहुत सारे सोस्यल एक्टिविस्ट हुए रिफॉर्मर्स हुए उन्होंने बाद में सुरु किया काम और अयुरवेद या दर्शन सास्त्र या वेद बताता है कि वो आये तब उससे पहले ही आप काम चालू कर दो तो बहुत ही उत्तम परिणाम मिलेगा तो ये एक कोई सामान्य प्रवुरुत्ति नहीं है ये कोई एक प्रोफेशन नहीं है ये व्यवसाय नहीं है ये एक आध्यात्मिक प्रवुरुत्ति है एक आध्यात्मिक साधना है जिसके माध्यम से उत्तम मनुष्य का आध्यात्मिक मनुष्यता का दैवी चेतनाओं का आविश करण हम कर सकते हैं ये पुज्य गुरुवरिये ने बताया इसलिए ये मिशन की तरह गुरुजी ने उसको निस्वार्थ निर्पेक्ष भाव से समाज के सामने रखा इसका एक पूरा दर्शन दिया केवल एक क्लिनिक खोलकर कुछ दवाईया दे दी गर्भ की और उसके बाद कुछ काड़ा दे दिया ये नहीं है ये एक बिल्कुल भाग है जो दस परसेंट बीस परसेंट का है जो दवाईया है वटी गुटी है और कुछ दूसरी अउशदिया है या आहार का कुछ फोम है लेकिन ये बहुती सुक्ष्म है इसमें पूरण चेतना का आविस्करण है जो सामान्य व्यक्ति तो सोच भी नहीं सकता है तो ये गुरुवर्य ने पूरे के पूरे सिद्धान्तों का एकत्री करण किया गर्भ के ऊपर जो जो भाव असर करते है उसको समझा वेद उपनिशद गीता आयूर्वेद की विभिन सम्हुता है धर्मशास्त्र ये सब को चालीत करके विभिन पूराण सब को देख करके जहां जहां पर भी उत्तम चेतना के अवसर को प्रदान किया गया है उत्तम चेतना की बात कई गई है गर्भ विज्ञान की बात कई गई है उन्सको एकत्रीत किया अपने व्याख्यानों में शिश्य प्रशिश्यों के प्रशिक्षन में उनको बताया तो ये सारी बाते एकत्रीत करके हम गर्ब विज्यान या गर्ब सौंसकार ये दोनों शब्द है विज्यान समझ के स्तर पर और एप्लिकेशन के स्तर पर सौंसकार का कारिय होता है तो गर्ब विज्ञान और गर्ब समस्कार इसका हम अभी सुर्गात करने वाले हैं ये पूरे मिशन की इसमें विभिन्न आपको प्रशिक्षन भी दिया जाएगा लेकिन सबसे पहले उसको समझने की जरूरत है तो सबसे पहले आप उसी भाव से समझे पहलाओ के लिए या जिसकी पतनी गर्बवती है बेहन एसे पुरुषों के लिए इसने लिमिटेड के लिए नहीं है ये वानप्रस्थी के लिए क्योंकि ओभी समाज में कुछ प्रदान कर सकते है खुद के बच्चे नहों कोई बात नहीं खुद के बच्चे बड़े हो गए हो कोई बात नहीं तो अभी समाज को प्रदान हम क्या कर सकते है उसना बड़ा लक्षिय लेकर ये मिशन का आरंब किया है गुरुवरियने आज ये मिशन को पचास साल के करीब हो गए है तो इसको हम आगे बढ़ाने का प्रयत न करते है मूल रूप से जो कुछ भुले बिसरी बाते थी उसको रखने का हम प्रयत न करते है जो गुरुवरियने बताई है तो वो सास्त्रों का वेदों का संपूर्ण सास्त्रों का सार है क्योंकि उन्होंने सास्त्र और वेद, उपनिशद, इत्यादी जो साहित्य है भारतिय साहित्य है उरका बहुती सुक्ष्मता से अध्यनगर के बताया है तो इतना आजम कहते हैं कि ये मिशन के रूप में है आप भी ये मिशन से जुड़ सकते हैं आप आयूरवेड डोक्टर है या आप कोई संस्ता चला रहे है या आप ने ट्रेलोपेद के डोक्टर है या कोई भी प्रकार की संस्ता चला रहे है आप सामाजिक कारिय कर रहे है या कुछ नहीं कर रहे है एक सामान्य आप घर पे एक सामान्य जीवन जी रहे है तो भी आप इस mission से जूड़ सकते हैं, इसकी training ले सकते हैं, इसको समझ सकते हैं तो सबसे प्रतम आप वीडियो के माध्यम से इसको चाने और बाद में यदि आपको ऐसा लगे कि और आपको इसमें इंट्रेस्ट है और कुछ आप इसमें करना चाहते हैं तो अवश्य ही आप संपर्क करें, तो अगले वीडियो में हम और बाते देखेंगे नमस्कार, चैतनमतर